Hello children, in this video we will do SQL data types इस वीडियो में हम वो data types use करेंगे जो हम SQL table बनाने में use करते हैं जिसका frequently use होता है So the first data type is integer This is also called as int इसको int भी कहा जाता है It stores positive whole numbers up to 11 digits and negative whole numbers up to 10 digits तो जब आप integer data type का use करोगे तो integer data type में आप क्या store कर सकते हो आप positive whole numbers store कर सकते हो whole numbers कौन से होते है जो 0 से start होते है up to infinite तो आप कितने भी numbers मतलब जो integer के अगर आपको numbers का use करना है table creation में किसी column में आपको numbers का use करना है तो आप वहाँ पे integer data type का use करोगे ठीक है और यह क्या store करता है यह positive whole numbers whole numbers कौन से होते है जो 0 से start होते है till infinite ओके और इसकी क्या limit है 10 sorry 11 digits के आप numbers ले सकते हो इसके अंदर positive अगर आप whole numbers ले तो 11 digit और negative ले तो आप 10 digit तक के numbers को store कर सकते हो तो आप आप ने कैसे दिए है फ्लोट का आपने कैसे दिए है फ्लोट ब्रेकेट में दिए xy देन फ्लोट अब xy का क्या meaning है x यहां पर क्या represent कर रहा है size कि total size कितना है जो भी आप value ले रहे हो उसका size कितना है और y क्या precision कि decimal की बाद कितने values मतलब कितने digits वो carry करेगा राइट ओके फ्लोट डेटा टाइप कहां पर यूज होता है फ्लोट डेटा टाइप हम यूज करते हैं जब हमें ऐसे numbers store करने हैं जिसके दर decimal value है decimal value कौन से होते है Fractional value Fractional value मतलब जिसके अंदर decimal point होता है ओके अब integer के अंदर आप Fractional value को store नहीं कर सकते हो integer के अंदर आप dot decimal point वाली values को store नहीं कर सकते हो राइट इसके लिए हमारे पास अलग data type है data is float राइट ओके the numbers are stored in the decimal format कैसे numbers आप store कर सकते हो इसके दर decimal format वाले number decimal format वाले number 27.5 यह क्या हो गया decimal format का number हो गया या फिर आप ले लो 25.27 पॉइंट हमने इसमें लगाया ना तो यह क्या हो गया decimal format का number ठीक है okay the numbers are stored in the decimal format where x is the size that is the total number of dz and y is the precision that is it is the number of places to the right of the decimal point अब यह क्या कह रहा है यह कह रहा है कि अब जब हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं तो कैसे करते हैं फ्लोट size size मतलब total number of डीजेट आपके number में कितने डीजेट है ओके और जो वाई वाई जो यह वाला पाट होता है ठीक है वो क्या रिप्रेजेंट करता है कि decimal पॉइंट के बाद ठीक है decimal point के बाद कितने डीजेट्स आपने नंबर के अंदर लगाए हैं कितने डीजेट्स नंबर के अंदर प्रेजेंट हैं इस नंबर प्रेजेंट इस तो दे राइट अफ दे पॉइंट के बाद कितने डीजेट्स हैं जैसे मैं एक्जैम्पल देते हैं फ्लोट एट ओकी कोमा टू एट क्या हो जाएगा टोटल नंबर आफ दीजेट इन दा नंबर ठीक है आप इसके अंदर एट डीजेट है यह हमारा नंबर है और इस नंबर के अंदर एट इसके बाद 6, sorry 6 and 7, 5 and यहाँ पर ओकी 3 डीजेट इन दिस एक्जैम्पल फ्लोट डीजेट टाइप स्टोर्स अ नंबर डैट इस फाइव डीजेट विपोर देसिमल एड टू डीजेट आफ्टर देसिमल एड वन डीजेट प्लेस फोर देसिमल ठीक है अब देखो टोटल हमारा क्या है एड डीजेट का नंबर है लेकिन यहाँ पर क्या देखो डेसिमल को भी एजज़ीट कंसीडर किया जाएगा ठीक है अब टोल नंभर ओफ डीजेट और डैसिमल के बाद कितने डीजेट है आपके टू तो यहाँ पर सिक्सार स्थेवन हमने हमारे है और टोटल ठीक है इसके अंदर कितने complete digit कितने है eight और किसको मिलाके decimal point को मिलाके ठीक है और after decimal point हमारे पास precision क्या है two precision मतलब two digit है fine decimal precision can go up to 24 places for a float अब ये क्या कह रहा है कि decimal की बाद आप 24 digits भी दे सकते हो ठीक है जब आप float data type को यूज करें understood जब आपको simple integer digit numbers simple numbers store करने है जिसके दे कोई भी decimal point नहीं है तो आप integer data type का use करोगे जब आपको decimal numbers और और you can say fractional numbers store करने है तो आप आप कौन सा data type यूज करोगे आप float data type यूज करोगे ओके next we have care data type ओके तो यहाँ पर इसका format है care x और care size ठीक है आप इसको define कैसे करते हो care और यहाँ पर size size क्या है number of characters okay इन पर्टिकुलर column name जैसे आपने जब हम इसको table create करते हैं तो हम कैसे लिखते हैं जैसे हमने table हमने लिया है मालो एक हमने column लिया है sorry हाँ पर care एक column हमने लिया है care name care name लिया है care name okay and यहाँ पर आपने दे दिया 20 care name 20 यह मैंने care column को define care name 20 यहाँ पर थोड़ा सा इसका it's not visible clearly but I am telling you this is care name 20 okay तो यह हमने ऐसे किया है तो यहाँ पर जो 20 है 20 क्या है size है मतलब name column के अंदर जब आप name enter करोगे तो उसकी maximum limit के है 20 characters है मतलब एक name के अंदर 20 से ज्यादा characters आप use नहीं करोगे 20 is the maximum limit of the name fine अब आप देखते है what is care data type care data type provides fixed length memory storage अब यह क्या करहा है care data type कैसा data type है जो हमें एक fixed length का memory storage देता है मतलब अगर आपने यहाँ पर care name 20 लिखा है तो आपको 20 blocks मिल गए memory के ओके और वो change नहीं होंगे you have got 20 blocks of the memory right it specifies a fixed length character string okay अब इसका यह fix है care name 20 means it is fixed name चाहें आप जैसे मैंने इसमें name enter करा है Amit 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 तो Amit के अंदर क्या है अचे हुए 16 blocks है उनको release नहीं करेगा right उनको as it is अपने पास ही store करके रखेगा are you getting इसलिए care को क्या बोलते है फिश्ट length character string okay the care data type can store a maximum of 255 characters care data type अगर आप यूज करे हो तो आप जो maximum limit character store करने की वो क्या है 255 characters आप एक particular value में store कर सकते हो right if the value entered is shorter than its length x then blanks are added okay जो मैंने भी आपको बताया कि आपने declare कर दिया care name 20 just an example आपने care name 20 कर दिया और आपके name में से four characters थे four store हो जाएंगे उसके बाद 16 blocks है जो blanks हैं वो भी इसके अंदर ही add होके रहेंगे वो release नहीं होते हैं fine we should use care data type in a column while using fixed length data in the column like phone number area code etc इसलिए क्या कहते हैं care data type आप यूज करें हो तो तभी यूज करना चाहिए जब आपको पता हो कि इसकी length क्या है जैसे phone number हमें पता है कितने numbers का phone आपको पता है कि इसके दाब 4 characters होंगे या 5 characters होंगे तो उसमें care data type यूज कर सकते हो राइट तो care data type क्या होता है fixed length memory storage होता है ठीक है ओकी एक फिस length character string को store करता है तो care data type आपको कहां यूज करना है जहां पर आपको पहले से पता है कि इस particular column में particular value में कितने characters आएंगे otherwise क्या होगा it is just a wastage of memory आपने care name 20 लिग दिया उसकी बाद आपने first column में आपने value डाली 4 जो first name था वो 4 characters का था second name था आपका 5 characters का था तो क्या होगा बाकी 15 जो blocks है वो memory blocks है कि वो क्या होगे वो fix होगे वो care क्या करता है release नहीं करेगा fine next we have where care okay where care data type provides variable length memory storage अब where care क्या होता यह this data type also stores character value care के अंदर क्या है हम character value को store करते हैं where care के अंदर भी हम लोग character value को store करते हैं right it specifies a variable length character string इसमें क्या है इसमें आप कोई भी value जो इसको define करते हो वो क्या होते है variable length क्या है अगर मैंने इसको कर दिया where care इसके आगे where लगा रोते हैं ठीक है d a r because oh this is not clearly visible I am trying to write it आपने लिखा where care okay where care okay name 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 20 let us post you have written where care आपने declare किया को किसी भी column को where care 20 ठीक है तो अब अगर आपका name है amit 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 क्या है four characters का name है ठीक है तो क्या होगा बाकी के 16 जो जो blocks है memory blocks है क्या करेगा where care उसको release कर देगा so that it can be used by some other function some other thing right तो where care का क्या फायदा है इसको use करने से आप क्या memory wastage नहीं होता है ठीक है the where care data type can store maximum of 65,535 characters और इसकी limit भी ज्यादा है इसमें आप ज्यादा characters store कर सकते हो no blanks are added if the length is shorter than the maximum length x ठीक है तो यह क्या कह रहा है कोई भी blank add नहीं होता memory block इसके अंदर add नहीं होगा ठीक है जितनी इसके अंदर आप जितना एक particular value के अंदर characters होंगे सिर्फ उतनी ही memory use होगी बाकी की memory क्या होती ही release हो जाती है right कोई भी blank इसके अंदर add नहीं होता है right where care will take only the required storage for the actual number of characters entered in that column okay तो मैंने अभी आपको बताया कि सिर्फ जितना उसको memory space चाहिए characters store करने के लिए सिर्फ उतना ही लेता है बाकी की memory वो release कर देता right we should use where care data time in a column while using variable length data in the column like name address designation तो where care का mostly use कहा करते है जहां पर हमें पता नहीं है कि जो columns के अंदर values आएंगी उसमें कितने characters आएंगे because there is no wastage of memory तो हम where care use करते हैं चाहिए उसके नहीं कितने भी आएं अगर ज्यादा characters है ठीके तो वो उतना occupy कर लेगी अगर less characters है तो बाकी की memory क्या कर देगा where care release कर देगा okay next we have date data type okay इसका use कहा करते हैं जब हमें date को store date type is used to store a date in the format year month and day okay तो अगर आपको date store करने है तो किस format में आएगी year month day it stores year month and date values the date values to be entered are to be enclosed in curly brackets or with single quotation marks तो अगर आप date store करें तो क्या उसकी condition है कैसे करनी है या तो आप date को single quotation mark में enclose करोगे या double quotation mark में भी enclose कर सकते है या फिर आप इसको curly brackets में store करोगे ठीके और format क्या होगा format होगा आपका year जैसे यहां पर हमारा आगया 2000 22 okay then month आगया आपका 02 and day आपका आगया 2727 okay इस format में आप इसको date को store करोगे राइट okay next we have boolean data type this data type is used to is used for storing logical values either true or false in both upper and lower case ठीके अगर आपको क्या करना है आपको yes no store करना है या true false store करना है तो वहां पर आप कौन सा data type यूज करोगे आप boolean data type यूज करोगे राइट तो boolean data type में किस form में आप value store करोगे आप इधर आप उसको करोगे true false true or false right ओके और आप yes and no की form में भी data को store कर सकते हो yes or no भी आप कर सकते हो fine ओके तो अगर आपको simply इस type का data store करना है true false logical data store करना है true false और yes or no तो आप boolean data type कर यूज करोगे ओके next we have difference between care and where care data type अब यहां पर मैंने care और where care data type का difference क्यों लिया है क्योंकि इसका question आता ही आता है exam में चाहे वो short question की form में आये चाहे वो long question की form में यह जरूर आता है कि care और where care data type मतलब difference care care और where care data type में right तो कुछ तो difference मैंने अभी आपको समझाई दिया था फिर भी हम इसको point wise कर लेते हैं first we have care care data type provides fixed length memory storage it specifies a fixed length character string ठीक ही क्या कह रहा है care data type क्या करता है fixed length memory storage प्रोवाइड करता है मैंने अभी जो आपको example देके समझाए था अगर आपने लिखा care name 20 तो 20 blocks of memory इसने occupy कर लिया है fine और इसकी जो character string है चाहें आप उसमें four characters हो चाहें five characters हो वो क्या होती है वो fixed होती है right ओके वो changeable नहीं है memory वो 20 के 20 वो blocks occupy करके रखेगा fine where care data type provides variable length memory storage is specify a variable length character strings ओके तो where care data type क्या होता है उसके अदर it provides variable length memory storage मतलब memory storage जैसे मैंने आपको बताया है where care name 20 तो जितना name value के अंदर characters का use होगा उतनी memory को क्या करेगा occupy करेगा और जितनी memory बचेगी उसको release कर देगा right इसले इसको क्या बोलते है variable length character strings right next we have the care data type can store maximum of 255 characters care data type के अंदर 255 characters तक store कर सकते हैं where care data type के अंदर 65535 characters store कर सकते हैं okay care data type is used when the data entries in a column are expected to be of same size care data type का use हम कब करते हैं जब हमें पता होता है कि जो हम entries कर रहे हैं उनका एक fixed size है okay और जितनी values हम store करेंगे सबका same size है fine care where care data type is used when the data entries in a column are expected to vary considerably in size where care हम कहां use करते हैं जब हमें नहीं पता कि column के अंदर हम जो values store कर रहे हैं उन values का size कितना है ठीक है और उस time हम where care क्यों use करते हैं क्योंकि where care जब हम use करते हैं तो हमारा memory wastage नहीं होता है और care के case में क्या होता है memory wastage होता है तो हम इसके अंदर वही value store करते हैं जो हमें पता है मालो मुझे पता है कि student role number है वह maximum two values तक करेंगे ठीक है यह employee id employee id four characters को मिलके बनता है तो मैं क्या करूंगी उसमें care data type का use कर सकते हैं कि I know कि जितने भी values आएंगे इस column में उसमें four characters ही use होंगे राइट next care x will take x character of storage even if you enter less than x characters in that column ठीक है वही बात है कि क्या है एक्स character के storage को ही लेके रखेगा चाहें आप इस column के अंदर x से कम characters को use करो मैंने अभी आपको समझाया है ठीक है यह fix कर देता अगर आपने care name 20 लिग दिया तो 20 blocks of memory fix कर देगा उनको release नहीं करेगा चाहें आप उसके अंदर फिर प्रक्रेक्टर की value डालो चाहें पांच क्रेक्टर की value डालो ओके वैर के विल टेक only the required storage for the actual number of characters enter in that column और वैर क्या करता है उतना ही memory लेता है storage उतनी ही लेता है जितने की उसको जरूत है जितने की उसके characters है fine rest of the memory को क्या करता है release कर देता है okay if the value entered is shorter than its length x then blanks are added वह मैंने भी आपको बता है अगर short आपके number of characters कम है तो भी क्या करता है blanks added ही रहते है blanks यहां पर क्या है memory blocks है उसके नदर as it is रहेंगे ठीक है no blanks are added if the length is shorter than the maximum length x ठीक है और where care में क्या है कोई भी blanks add नहीं होता है ठीक है अगर आपकी lens क्या है shorter है जितनी भी blocks होते memory के आप यहां पर blanks word यूज़ करें यहां पर blanks word यूज़ करें these are memory blocks okay these blocks are released fine care data type takes memory space of one byte per character care data type जब आप यूज़ करते हो तो क्या करता है यह one byte लेता है per character okay where care takes a memory space of one byte per character plus two bytes to hold the variable length information where care की case में क्या है one byte तो पर character लेगा लेकिन two bytes क्या लेगा two bytes और memory लेगा variable length information को मतलब इसकी length value की length की information को contain करने के लिए we should use care data type in a column while using fixed length data in the column like phone number areas code okay जहां पर हमें पता है कि कितने characters आएंगे वहां पर हम care data type का use करेंगे we should use where care data type in a column while using variable length data in a column like name address designation okay और where care हम वहां यूज करेंगे जहां पर हमें नहीं पता कि इस particular column में जो values हम यूज करेंगे उसमें कितने characters आएंगे okay for example अब यहां पर example लिया name care 10 okay अब हमने एक name में value डाली अनू name feed occupies 10 bytes with the अब हमारा name feed है उसमें कितने कितनी occupy करेंगा 10 bytes occupy करेंगा with the first 3 bytes for the value and the rest for the blank data fine अब वह क्या कह रहा है हमने declare कर दिया name care 10 okay first name डाला हमने अनू तो क्या होगा 3 bytes उसने name के लिए लिए बाकि 7 bytes क्या होगा उसने as it is blank उसमें add हो चुके जो as it is रहेंगे okay मतला वह बाकी की जो blocks उसमें है उनको release नहीं करेंगा वह memory blocks as it is इसमें add रहेंगे fine अब यहां पर where care कर जह हम देखते है name care 10 और name में हमने value डाली अनू तो name feed occupies only 5 bytes यहां पर 5 bytes की memory को वह occupy करके रखेगा ठीक है 3 तो characters के लिए अनू के लिए और 2 उसकी variable length की information के लिए हमेशा यह 2 रहेगी ठीक है first 3 bytes for the value okay and the other 2 bytes for the variable length information fine समझ आया where care क्या है 5 bytes को occupy करेगा और बाकी की 5 बचेंगे उनको release कर देगा लेकिन care क्या करेगा जो 10 की 10 bytes है उनको occupy करके ही रखेगा fine अब यहां पर differences तो मैंने आपको बहुत सारे बता दी है ठीक है लेकिन आप इसको सिफ समझो और इसको अपने words में लिखो right और यह नहीं कि इस सारे के सारे लिखने right you can write 5 out of them you can write 3 out of them according to the number of the question कि number कि जो question हो कितने marks का है okay okay children now we will meet in the next video with another topic till then be safe keep studying okay and subscribe my channel for useful videos